नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आप सभी से कुछ आज बात करते हैं STET RESULT से संबंधित, क्योंकि बहुत सारे लोगों का कॉल आते रहता है, मैसेज आते रहता है व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, जनरल कॉलिंग, यूट्यूब पे, और बस एक ही सवाल होता है बच्चों का कि सर RESULT कब आएगा, नया जो तैंतीस हज़ार नौ सौ सोलह जो वैकेंसी आने वाला था वो कब आएगा। तो दोस्तों इसी से संबंधित कुछ अभी हम बातें करेंगे, है ना, क्योंकि बहुत दिन से आप लोग से STET से संबंधित कुछ बातें नहीं किए हैं, तो आज सोचे कि, और क्योंकि हमारे मन में बहुत सारे प्रश्न उठ रहा था इसको लेकर के कि बहुत दुख होता है, क्योंकि STET का एग्ज़ाम आप सभी का सितंबर में हुआ था, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी लगभग आधा ख़त्म हो गया, सोच लीजिए, यानी कि तीन से चार महीना आप लोग का एग्ज़ाम हुए हो गया है, ठीक है, और अभी तक इसका कुछ भी अता पता नहीं है कि RESULT आएगा या नहीं आएगा, या कैंसिल होगा, फिर से एग्ज़ाम होगा, क्या होगा, कुछ भी मतलब नहीं कहा जा सकता है। और ये बहुत दुख होता है दोस्तों, क्योंकि मैंने आप सभी के लिए बहुत मेहनत किया था, आप सभी भी बहुत मेहनत किए थे हम लोग, ठीक है, दिन रात मैंने मेहनत किया था। आप हमारे प्लेलिस्ट में जा कर के देख सकते हैं यूट्यूब में, लगभग मैंने तीन सौ से ज़्यादा वीडियो मैंने बनाया था, तीन सौ प्लस वीडियो बनाया था सिर्फ STET की तैयारी के लिए, कि आप सभी का सभी सब्जेक्ट का मैंने बनाया था। आपका जो भी सब्जेक्ट है मैंने इस किताब से बहुत मेहनत किया था, अठारह अठारह घंटा मेहनत करते थे दोस्त आप सभी के लिए, ताकि अच्छे मार्क्स आप ला सके। क्योंकि ये STET एग्ज़ाम जो था ना दो हज़ार ग्यारह के बाद आया था, सोच लीजिए नौ साल बाद एग्ज़ाम आया था। तो यही हमारा कोशिश था कि जितना से ज़्यादा से ज़्यादा जो भी हमसे जुड़ते हैं वो अच्छे मार्क्स ला सके। और जब ये इस एग्ज़ाम का इस, इस ये ऐसा स्थिति हो जाता है कि आज तीन महीना चार महीना हो चुका है, अभी तक इसका कुछ अता पता नहीं है कि आखिर RESULT आएगा नहीं आएगा, क्या होगा, कोई पता नहीं है। एक बार कैंसिल हुआ, दो बार कैंसिल हुआ, ऑफलाइन हुआ, फिर ऑनलाइन हुआ, फिर क्या होगा नहीं होगा कुछ नहीं कर सकते। बहुत दुख होता है।
और आप लोग को भी होता होगा। अब क्या किया जाए बताइए, हम लोग आखिर हम लोग की गलती क्या है इसमें है? तो देखिए इसी से संबंधित कुछ आज हम लोग आपसे कुछ मैंने लिखा है यहाँ पे और इसी से कुछ बात करेंगे। जैसे कि बिहार STET RESULT कोर्ट के आदेशानुसार ही प्रकाशित होगी। अभी तो यही चल रहा है कि 19 तारीख को इसका सुनवाई होगा। शुरू तो था कि 25 दिसंबर को सुनवाई होने वाला था, 25 दिसंबर को कुछ नहीं हुआ, डेट दे दिया गया 19 जनवरी को। अब 19 जनवरी को क्या होगा, हमें तो नहीं लगता कि कुछ होने वाला है। आखिर क्या हो रहा है हम लोग के साथ बताइए। फिलहाल RESULT प्रकाशित ही होगी, ये भी कहना मुश्किल है कि प्रकाशित ही होगा RESULT. उम्मीद रखते हैं RESULT प्रकाशित ही होगी और होना भी चाहिए। उम्मीद तो हमारा यही है, क्योंकि हम लोग उम्मीद के साथ ही जी रहे हैं। इतना मेहनत हम लोग किए थे, है कि नहीं? और जब STET 2020 का RESULT प्रकाशित व बहाली नहीं होगा तब तक तैंतीस हज़ार जो नौ सौ सोलह पद है, ये नोटिफिकेशन इसका जारी नहीं हो सकता। और देखिए आप लोग को बता दें कि ये तैंतीस हज़ार नौ सौ सोलह जब भी जारी होगा आप सभी को पूर्ण तैयारी कराई जाएगी, हंड्रेड परसेंट पूर्ण तैयारी कराई जाएगी और बिल्कुल फ्री में कराई जाएगी, ठीक है। एक भी पैसा किसी से नहीं लिया जाएगा। तो बस हमारे चैनल से आप जुड़े रहिए, आपसे कुछ नहीं चाहिए हमें, ठीक है। आप अच्छे मार्क्स लाइए, अच्छे से पढ़िए, आगे बढ़िए, ठीक है। यही मकसद है। बहुत रोना आता है जब ऐसे होता है किसी के साथ। बहुत सारे बच्चे फ़ोन करते हैं कि सर क्या होगा क्या होगा, ठीक है। देखिए तैंतीस हज़ार दो नौ सौ सोलह है, ये पद अभी नोटिफिकेशन नहीं आएगा जब तक ये पुराना क्लियर नहीं होगा। ये पेपर में भी कितना बार आ चुका है। और बेहतर यही होगा कि STET 2020 का RESULT प्रकाशित हो, जितना जल्द से जल्द इसका प्रकाशित होगा तभी थोड़ा सा भीड़ भी घट सकता है, है ना। तभी आपका तैंतीस हज़ार नौ सौ सोलह पद आपका वैकेंसी हो सकता है। और जो अभी प्रारंभिक शिक्षक नियोजन है, ये भी देखिए मामला अभी फिर से हो रहा है कि इसका ऑनलाइन नियोजन कराया जाए। इतना दिन से कहाँ सोया हुआ था? पिछले बार आंदोलन हुआ तो सभी ने आपको बोला गया कि ऑनलाइन किया जाए, ऑनलाइन किया जाए, ऑनलाइन किया जाए, आवेदन दिया गया, लेकिन उस समय तो कोई नहीं सुना। अभी कह रहे हैं कि इसको ऑनलाइन किया जाए। अब देखिए ये भी मामला लटक गया, ये भी आंदोलन पे हो, होगा, अब इसका भी आंदोलन होगा। तो मतलब बिना आंदोलन, बिना कोर्ट, बिना लड़ाई झगड़ा, बिना मारपीट के कुछ होता ही नहीं है। आखिर कैसी सरकार बनी है? यही करने के लिए सरकार बनी है कि लड़ाई करो, मार करो और शिक्षक बनो। क्या यही बच्चों को सिखाएंगे टीचर बनने के बाद? हमें आप लोग से बस एक ही उम्मीद है कि आप लोग कुछ कमेंट कीजिए, बताइए, कुछ अच्छे कमेंट कीजिए, गंदा कमेंट मत कीजिए, ठीक है। क्योंकि आप लोग भी एक शिक्षक बनने वाले हैं भविष्य में, और आप सभी के लिए मैंने काफ़ी मेहनत किया था, आप लोग भी बहुत मेहनत किए थे। तो कुछ ऐसा कमेंट कीजिए, पॉजिटिव कमेंट कीजिए कि आखिर क्या किया जाए, ठीक है।
है ना, क्योंकि आप ही भविष्य के शिक्षक हैं, आप ही भविष्य बना सकते हैं, अपने भी, अपने बच्चों के भी और आने वाले देश का भी और अपने राज्य का भी। देखिए यहाँ पे कुछ और लिखे हैं कि उम्र को भी ध्यान में रखते हुए STET 2020 असफल अभ्यर्थी को पुनः नवसृजित तैंतीस हज़ार नौ सौ सोलह पदों में आवेदन करने का मौका भी मिल सकेगा। देखिए हमारी तबीयत सही नहीं है अभी, फिर भी मैं सोचा, क्योंकि ये बहुत सारे लोगों का ये प्रश्न है कि सर RESULT कब आएगा, तो मैंने सोचा चलो आज कुछ वीडियो एक बनाते हैं। मेरी तबीयत ख़राब है, आपको आवाज़ से समझ में आ रहा होगा। तो ये देखिए हमारा व्हाट्सएप ग्रुप है, इससे पे आप जुड़ सकते हैं हमारे साथ। आप इस पर मैसेज कीजिए। अगर आप STET की तैयारी कर रहे हैं तो STET में आपको जोड़ देंगे। सीटेट की तैयारी करते हैं तो सीटेट का भी आप लोग का क्लास बहुत सारा कराया गया है। अभी हमारी तबीयत ठीक नहीं है तो नहीं चल रहा है। BIHAR दरोगा की अगर तैयारी करते हैं एसआई का, तो आपको BIHAR दरोगा का चल रहा है। बीपीएससी का तैयारी करते हैं तो 66 का पूरा तैयारी करवाया गया था, 67 का भी बहुत जल्द स्टार्ट हो जाएगा आप लोग का, तो इसकी भी तैयारी कराई जाएगी। तो प्लीज़ आपसे निवेदन है कि आप लोग कुछ अपना राय दें, आखिर क्या करना चाहिए, RESULT कब आएगा। अगर कोई भी सूचना आपको मिलती है तो बताइए, ठीक है। और सभी जितने भी लो, लोग हैं उनको थोड़ा सा शेयर कीजिए, उनको मोटिवेट कीजिए, आखिर क्या करना चाहिए हम लोग को, है ना, आंदोलन करना है, क्या करना है, कुछ थोड़ा सा एकजुट होकर के हम लोग करना पड़ेगा, तभी कुछ होने वाला है। अब इस ऐसे ही RESULT ही मिलेगा, लड़ाई करने से ही मिलेगा, आंदोलन करने से ही मिलता है, तो चलो वही करते हैं। हम तो नहीं सोचे थे कि ऐसा करना भी पड़ेगा, लेकिन नहीं लगता कि बिना आंदोलन के, बिना केट कोस का केस किए हुए, कुछ भी किए हुए नहीं हो पाता है। कभी सरकार केस करती है, कभी स्टूडेंट करता है, कभी लाठियाँ बरसती है, कभी कुछ होता है। क्या होगा पता नहीं। बस हम लोग तो दिन रात मेहनत करना जानते हैं कि मेहनत करेंगे ताकि हमारा 110 मार्क्स आ सके, ताकि हमारा सिलेक्शन हो सके। लेकिन 110 या 120 लाने से भी क्या फ़ायदा जब क्वेश्चन आउट हो जाता है। जो नहीं पढ़ा है उसको क्वेश्चन मिल गया, जो हम लोग पढ़े हैं दिन दिन रात मेहनत करके, हम लोग क्वेश्चन नहीं मिला और हम अटक गए 110 पे, और वो वो ले आए 120, बिना पढ़े 120 पहुंच गया, सिलेक्शन हो गया उसका, निकल गया वो। और जो गरीब बच्चा है बेचारा दिन रात मेहनत किया, उसका नहीं हो पाता है। यही होता है हमारे देश में, हमारे BIHAR में, खास करके हमारे BIHAR में होता है ऐसा ज़्यादा। तभी तो BIHAR इतना बदनाम है, जहाँ भी जाओ तो BIHAR पूछता है, BIHAR इतना बदनाम है। तो ठीक है, बस यही आपसे कुछ बात करना था। फिर हम लोग मिलते हैं नए वीडियो में, ठीक है। तब तक के लिए good bye, good night, take care. अभी देखिए रात का दो बज रहा है, लेकिन हमें नींद नहीं आ रही है, बस पता नहीं क्यों। तो सोचे चलो आप सभी के लिए कुछ बात कर लेते हैं। धन्यवाद दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Good night.